Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa team and I hope कि आपकी जो एग्जाम है वो काफ़ी अच्छी रही होगी और Abhipsa के द्वारा प्रोवाइड की गई ढेर सारे वीडियोस आपके लिए काफ़ी उपयोगी सिद्ध हुआ होगा, क्योंकि मैंने जो भी चीज़ें पढ़ाए हुए हैं उनमें से ढेर सारी चीज़ें आपके एग्जाम में आए हुए थे। तो बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पेपर का एनालिसिस करेंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि हमारे जो ग्रामर है, do as directed है, उनमें से कितने सही हुए और कितने गलत हुए। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं पेपर एनालिसिस। तो चले बच्चों, अब हम एनालिसिस कर लेते हैं आपके क्वेश्चन पेपर को। आपका जो क्वेश्चन है वो कुछ इस तरह से आया हुआ था और मेरे पास है क्वेश्चन पेपर सेट ए, और इसमें आप किस तरह के क्वेश्चंस देखे हैं, कैसे आपने आंसर्स दिया है, इनके बारे में हम थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं। तो ये आपका सेट ए है जिसमें आपको 80 नंबर्स के आपके क्वेश्चन पेपर है, 3 घंटे का समय है और आपने कैसे कैसे से क्वेश्चंस के आंसर्स दिए हैं, अब हम एक बार देख लेते हैं। तो set A, set B and set C में ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है, ये लगभग सेम रहते हैं, कुछ कुछ चीज़ें रहती है जो कि थोड़ी सी अलग रहती है। जैसे सेट ए, सेट बी में अनसीन पैसेज आए हुए थे, जबकि सेट सी में अनसीन पोएम आए हुए थे। तो पोएम में ज़्यादा खोजने की जरूरत नहीं पड़ती है, कम वर्ड्स रहते हैं, जबकि अनसीन पैसेज में ढेर सारे वर्ड्स रहते हैं, तो उनमें थोड़ा ढूंढना थोड़ा सा कठिन होता है। तो ये आपका अनसीन पैसेज है, सेक्शन ए है रीडिंग कॉम्प्रहेंशन का। तो मैंने वीडियो में बताया हुआ था कि अनसीन पैसेज के आंसर आप कैसे ढूंढ सकते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। तो ये आपके 12 नंबर के आए थे, जिसमें से 5 आपके एमसीक्यूज थे और 7 नंबर के आपके ऑब्जेक्टिव्स थे। जैसे कि ये आपका आया हुआ है the passage is about, ये किससे रिलेटेड है, किस तरह से रिलेटेड है। तो आप पैसेज को एक बार देखेंगे तो शुरू में ही आपको आंसर मिल जाएगा कि ये पैसेज किस संदर्भ में है। तो ये जो है किस संदर्भ में है, what we can learn from the routine of genius. तो इस तरह से हम ढूंढ सकते हैं और आंसर ढूंढ सकते हैं ऐसे ही। तो इस तरह के आपके क्वेश्चंस आए हुए थे, है ना, एमसीक्यूज, उसके बाद इससे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव्स आए हुए थे। तो ये इस तरह से आप अनसीन पैसेज को बड़ी ही आसानी से बनाए होंगे, I hope, ठीक है। उसके बाद आपका एक और पैसेज आया हुआ था और इस पैसेज को पढ़ करके इससे रिलेटेड क्या बनाना था, आपको नोट मेकिंग बनाना था, है ना, और क्या बनाना था इससे रिलेटेड समरी एंड लगभग 80 वर्ड्स में, और इसका टाइटल देना था। तो आप कैसे किस तरह से दिए होंगे, तो इससे रिलेटेड मैंने वीडियो तो बनाया हुआ था, नोट मेकिंग कैसे करना है अपने शब्दों का यूज करके, है ना, और इसके अलावा आप जो है कैसे समरी लिखेंगे इसके बारे में मैंने आपको बताया हुआ था। तो I hope कि आप ये दोनों काफ़ी अच्छे से बनाए हुए होंगे। अब उसके बाद हम आ जाते हैं सेक्शन बी में। तो सेक्शन बी जो होता है वो set A, set B and set C तीनों में सेम ही होता है, अंतर नहीं होता, ठीक है। ये जो सेट ए है ये अलग होता है, लेकिन जो सेट बी है, सेक्शन ए है वो अलग होता है set A, set B and set C में, लेकिन सेक्शन बी जो होता है वो तीनों सेट में सेम होता है, भले ये जो क्वेश्चंस रहते हैं वो आगे पीछे कर दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका राइटिंग स्किल का। अब राइटिंग स्किल में क्या क्या आया हुआ था? राइटिंग स्किल में आपका आया हुआ था नोटिस राइटिंग एंड अथवा करके आया हुआ था एडवर्टीजमेंट राइटिंग। अब दोनों में से जो आपको आसान लगे आप लिखे होंगे, है ना, और इससे रिलेटेड मैंने वीडियोस तो आपको दिए हुए थे। तो ये हो गया आपका राइटिंग स्किल का। उसके बाद क्या आया हुआ है? इसके बाद आया हुआ आपका आर्टिकल राइटिंग का। लगभग 250 वर्ड्स में आपको लिखने थे। तो आर्टिकल राइटिंग के लिए मैंने बताए हुए थे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट, और वो टॉपिक में से आपका आया हुआ है पावर ऑफ प्रेस या इंपॉर्टेंस ऑफ न्यूज़पेपर, ये दोनों लगभग सेम ही है। तो मैंने बताया हुआ था इंपॉर्टेंस ऑफ न्यूज़पेपर, ठीक है। तो ये आपका आया हुआ है। और इसके अलावा क्या आया हुआ है आपका पॉल्यूशन प्रॉब्लम ऑफ इंडिया, ठीक है, पॉल्यूशन प्रॉब्लम ऑफ इंडिया या फिर इन्वायरमेंट पॉल्यूशन, दोनों लगभग सेम ही है। तो मैंने बताया था इन्वायरमेंट पॉल्यूशन या यूं कहें कि पॉल्यूशन प्रॉब्लम ऑफ इंडिया, तो ये दोनों आपके आए हुए हैं। इसके अलावा आपकी yoga for better living ये अलग है। उसके बाद क्या है प्रेजेंट एजुकेशन सिस्टम, ठीक है। तो दो आपके आए हुए थे, यदि आपने मेरे वीडियोस को देखे हुए थे तो आपका ये बना होगा। इसके बाद क्या आया हुआ है, do as directed आया हुआ है, एनी 10, 12 क्वेश्चंस है और इनमें से आपको 10 बनाना था। और do as directed के ढेर सारे वीडियो मैंने आपके लिए दिए हुए थे और आज do as directed के जितने भी क्वेश्चंस हैं इन क्वेश्चंस को मैं आज आपके साथ एकदम डिटेल के साथ डील करूंगा वीडियो के अंत में। तो आप मेरे साथ बने रहिए और चेक करिए कि आपके जितने भी do as directed आपने जितने भी बनाए हैं, जितने भी क्वेश्चंस आपने सॉल्व किए हैं, क्या वो सही है या गलत है। तो वीडियो के अंत तक आप बने रहिए। तो ये do as directed के बारे में लास्ट में बातचीत करेंगे। उसके बाद हम सेक्शन सी में आ जाते हैं। सेक्शन सी की किसमें से है, ये है लिटरेचर टेक्स्ट बुक से। अब लिटरेचर टेक्स्ट बुक यदि हम बात करें तो ये क्या है आपका सीन पैसेज है। तो सीन पैसेज यदि आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। देखिए सीन पैसेज क्या होता है, सीन पैसेज it means या इसे आपने अपने लेसन में पढ़ा हुआ है। तो आपने यदि हमारे जितने भी लेसन्स हैं उनको यदि आपने ऐप में आकर के यदि आपने देखा होगा तो आपके जितने भी सीन पैसेज है वो आसानी से बन सकते हैं। तो ये आपका सीन पैसेज है और इससे रिलेटेड आपके 4 क्वेश्चंस है, ये प्रोज सेक्शन से। इसके बाद आपका पोएट्री सेक्शन से आया हुआ है और इससे रिलेटेड फिर से 4 क्वेश्चंस है। तो ये यदि आप प्रोज और पोएट्री यदि आप अच्छे से देखे होंगे जितने भी लेसन्स है तो आप इतने जितने भी क्वेश्चंस है इन क्वेश्चंस के आंसर्स बड़ी आसानी से दिए होंगे, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं कहाँ पे, यहाँ पे है the meaning of words from the, ये अलग है, ठीक है। यहाँ पे आ जाते हैं answer the following questions about 2 sentences। उसके बाद आपका questionanswer आया हुआ है जो कि 2-2 नंबर का आया हुआ है, 1 2 3, 3 क्वेश्चन आपके 2-2 नंबर के।
और आपके 6 नंबर के दो क्वेश्चन आए हुए हैं, मीन्स अथवा करके, ठीक है। तो इसमें से आपका क्या आया हुआ है, draw the character sketch of mister M Hamel. इसको मैंने आपको वीडियो के माध्यम से भी बताया हुआ था पेपर के जस्ट पहले। तो ये आपका 6 नंबर का आया है। यदि आपने वीडियो को देखा होगा तो आपका ये 6 नंबर का बना होगा। इसके बाद क्या आया हुआ है, आपके विस्तार से भी आपके आए हुए हैं 2-2 नंबर के 2 क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन आपका कहाँ से, एक क्वेश्चन आपका 6 नंबर का आया हुआ है अथवा करके 2 क्वेश्चन। तो इसमें से आया है give the character sketch of the tiger king, इसका भी मैंने वीडियो में आपको बताया हुआ था। तो यदि आपने हमारे वीडियोस को देखे होंगे तो आपका ये एकदम कंप्लीटली बना होगा 6-6 नंबर का। तो इस तरह से 12 नंबर का आपका बना होगा। तो इस तरह से यदि हम देखें तो पेपर एनालिसिस यदि हम करते हैं तो I hope कि आपके जितने भी क्वेश्चन पेपर है वो बड़ी आसानी से बने होंगे। अब हम डील करने वाले हैं do as directed के बारे में। तो बच्चों हमने देख लिया है कि हमारे जो पेपर है वो कैसे और किस तरह से आए हुए थे, जितनी भी चीज़ें हमने पढ़े हुए थे वो सारी चीज़ें यहाँ पे आए हुए थे। अब हम देख लेते हैं कि हमारे जो ग्रामर है जिसे हमने बनाया हुआ है do as directed वो कितने सही है और कितने गलत है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। हमारा do as directed में क्या क्या चीज़ें आई हुई थी और क्या क्या चीज़ें हमने do as directed के अंतर्गत पढ़े हुए थे। तो do as directed के अंतर्गत हमने ढेर सारे वीडियो लेक्चर देखे हुए थे और उन्हीं से रिलेटेड ढेर सारे क्वेश्चंस आए हुए थे। तो अब हम देख लेते हैं कि आपके कितने क्वेश्चन सही हैं और कितने क्वेश्चंस गलत है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। और हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन आया हुआ था वो कुछ इस तरह से था, जैसे who wrote this letter, change the voice. यहाँ पे आपको वॉइस चेंज करना था। तो इसका जो आंसर होगा वो दो आंसर होगा। कौन कौन सा, देखिए ये सब्जेक्ट की जगह पे है, ये वर्ब की जगह पे है और ये है कहाँ पे, ऑब्जेक्ट की जगह पे। तो यहाँ पे हमने एक तरीका देखा हुआ था और उसी के सहारे हमें इसको लिखना है। तो इसमें हमें सबसे पहले लिखना होता है बाई, तो बाई, उसके बाद हु की जगह पे लिखना होता है हुम, बाय हुम, और उसके बाद हम लिखेंगे वॉज। वॉज क्यों? क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है और पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हम वॉज वर का यूज करते हैं। क्योंकि यहाँ पे जो लेटर है वो एक लेटर है, this letter है, इसलिए यहाँ पे हम लिखेंगे वॉज। तो बाय हुम वॉज, उसके बाद हम लिखेंगे ऑब्जेक्ट, तो यहाँ पे हो जाएगा this letter, this letter. उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, यहाँ पे लिखेंगे वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो राइट, रोट एंड रिटर्न। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। तो ये हो गया by whom was this letter written. या फिर एक तरीका और है, उस तरीके के बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं। तो वो हो जाएगा जिसमें हम सबसे पहले लिखते हैं who, उसके बाद फिर हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब क्या, वॉज, who was, उसके बाद फिर ऑब्जेक्ट, तो ये हो जाएगा this और ये letter, by whom was this letter, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो वर्ब की थर्ड फॉर्म रिटर्न, और उसके बाद लास्ट में लिखेंगे बाय। ठीक है, तो इस तरह से हम दो तरीके से इस क्वेश्चन को हम बना सकते हैं, by whom was this letter written या फिर who was this letter written by। Okay, यदि आपने दोनों में से किसी को भी बनाया होगा तो आपका एक जो है सही होगा, यानी आपका एक नंबर फिक्स होगा। Now let's see the next question and our next question is if I am not invited I will not go to picnic. यहाँ पे क्या करना था आपको, rewrite using unless in place of if. यहाँ पे इफ की जगह पे अनलेस यूज करके दोनों सेंटेंस को, यानी जो सेंटेंस के दोनों पार्ट्स है, दोनों क्लॉज है, उनको क्या करना है, ऐड करना है। यानी it means यहाँ पे क्या करना है कि इफ की जगह पे आपको अनलेस लिखना है और जो सेंटेंस का मीनिंग है वो चेंज नहीं होना चाहिए। तो सेंटेंस को यदि हम समझे तो क्या कहा जा रहा है, if I am not invited, यदि मैं इनवाइटेड नहीं हूँ, यदि मुझे निमंत्रण नहीं दिया जाता है, तब के सेंस में क्या होगा, I will not go to picnic, मैं पिकनिक नहीं जाऊंगा। तो इसको हम ऐसा भी तो बोल सकते हैं ना, यदि मुझे इनवाइट नहीं दिया जाता है, ठीक है, तो मैं पिकनिक में नहीं जाऊंगा। तो जो अनलेस है ये नेगेटिव है और इफ क्या है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें जो है इफ की जगह पे अनलेस का यूज करना है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, इफ की जगह पे लिखेंगे अनलेस, अनलेस, उसके बाद आई, फिर एम। अब यहाँ पे नॉट लिखने की जरूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि अनलेस अपने आप में नेगेटिव है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एम और लिखेंगे इनवाइटेड, इनवाइटेड। उसके बाद एज it is लिख देंगे, कोई भी चेंजेस नहीं करेंगे। उसके बाद जो भी चीजें हैं, जैसे I will not लिखेंगे, I will not go to picnic, go to picnic. तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, कोई भी कठिन काम नहीं है। Unless I am not invited I will not go to picnic. बस आपको ध्यान रखना है कि बस अनलेस अपने आप में नेगेटिव है, तो इसलिए यहाँ पे हम नेगेटिव यानी नॉट नहीं लिखेंगे, बाकी जो इफ के साथ जो नॉट है उसको हम हटा देंगे, बस यही बस किए हैं, बाकी हम एज it is लिखे हुए हैं। Okay, now let's see the next question and our next question is the teacher said the sun rises in the east, change the narration. यहाँ पे नरेशन चेंज करना है, ठीक है, तो नरेशन चेंज करना है। यहाँ पे देखिए the sun rises in the east, जो सूर्य है वो ईस्ट में उदित होता है, ठीक है, तो ये शाश्वत सत्य है। अब शाश्वत सत्य है तो उसमें हम कोई भी चेंजेस नहीं करते, यानी टेंस हम चेंज नहीं करेंगे, जैसा है उसको हम एज it is लिख देते हैं। तो देखिए the teacher said, तो यहाँ पे हम लिखेंगे the teacher said, the teacher said, said की जगह पे हम टोल्ड भी कह सकते हैं, ठीक है, ज्यादा अंतर नहीं है, दोनों सही होगा। The teacher said, उसके बाद सिर्फ लिखेंगे that, teacher ने हमें बताया या टीचर ने कहा, तो that, उसके बाद जो भी आपकी जो इन्वर्टेड कॉमा है या कॉमास है उनको हम रिमूव कर देंगे और एज it is लिख देंगे that the sun rises in the east. तो ये हो जाएगा हमारा answer. The teacher said that the sun rises in the east. तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। कुछ नहीं किए हैं, बस दैट बस लगा दिए हैं और एज it is लिख दिए हैं क्योंकि ये शाश्वत सत्य है। Okay, now let's see the next question. She said to me please bring me a glass of water. यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे चेंज the narration, यहाँ पे भी नरेशन चेंज करना है। और ये जो है जी देखिए, please bring me a glass of water, यहाँ पे रिक्वेस्ट वाली बात है, यानी यहाँ पे कहा जा रहा है उसने कहा, उसने मुझसे कहा, क्या कहा, please bring me a glass of water, मेरे लिए ग्लास वाटर लो लेकर के आओ, ऐसा उसने कहा। ठीक है, तो यहाँ पे या लेकर के आओ, तो यहाँ पे हमें सिर्फ क्या करना है, चेंज करना है इसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे प्लीज वर्ड है, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, she said to me. Said to me की जगह पे हम क्या करेंगे, रिक्वेस्टेड कहेंगे। क्यों? क्योंकि उसने रिक्वेस्ट की है, प्रार्थना की है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सी रिक्वेस्टेड, रिक्वेस्टेड मी लिखेंगे, रिक्वेस्टेड मी, सैड टू की जगह पे रिक्वेस्टेड। ठीक है, तो सी रिक्वेस्टेड मी। उसके बाद क्या लिखेंगे, उसके बाद हम लिखेंगे इधर verb, bring me a glass of water, यानी मैं उसके लिए क्या लेकर के आऊं, मेरे लिए थोड़ी, उसके लिए अ ग्लास ऑफ वाटर लेकर के आऊं। ठीक है, तो यहाँ पे अब मी नहीं आएगा क्योंकि ये जो बात है ये उसके लिए है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, she requested me to bring, bring, अब मी नहीं आएगा, मी के जगह पे क्या आ जाएगा, हर। सी का क्या हो जाता है, हर हो जाता है, उसके लिए ग्लास ऑफ वाटर की बात हो रही है। तो यहाँ पे लिखेंगे her, bring her a glass of water. तो ये इस तरह से आपका जो है आंसर हो जाएगा। यदि आप चाहें तो ऐसा भी लिख सकते हैं, she requested me to bring a glass of water for her, ऐसा भी आप लिख सकते हैं। नहीं, इसको यदि हम लास्ट में लिखें तो फॉर हर को हम लास्ट में भी लिख सकते हैं, दोनों आपका सही होगा। ठीक है, तो इस तरह से आप दोनों तरीके से बना सकते हैं। यदि आप चाहें तो इस तरह से बना सकते हैं, यदि आप चाहें कि हर को लास्ट में लिखे तो आप लास्ट में भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से दो आंसर आपका हो जाएगा। शी रिक्वेस्टेड मी, उसने मुझसे प्रार्थना की कि मैं उसके लिए एक ग्लास ऑफ वाटर लेकर के जाऊं या लेकर के आऊं। ठीक है, ब्रिंग यानी लाना, लेकर के आऊं। तो इस तरह से आपका आंसर हो गया। Now let's see the next question. I am very busy, I can not come to your house today. यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, combine the sentence using so that. So that का यूज करके दोनों सेंटेंसेस को कंबाइन करना है। तो सो that का यदि हम यूज करते हैं तो बहुत ही सिंपल है। वेरी की जगह पे क्या लिखते हैं, सो लिखते हैं, और उसके बाद दैट लिख करके दूसरा जो सेंटेंस है उसको प्रारंभ करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I am so, very की जगह पे क्या लिखेंगे, सो बिजी, सो बिजी, उसके बाद क्या लिखेंगे, दैट लिखेंगे, और दैट लिखने के बाद नेक्स्ट जो सेंटेंस है उसको एज it is लिख देंगे, that I can not that I can not come to your, यहाँ पे लिख देंगे come to your house today, house today. तो ये हो जाएगा हमारा answer, I am so busy that I can not come to your house today. तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, बहुत ही आसान है। Now let's see the next question and our next question is do it change the voice. यहाँ पे वॉइस चेंज करना है। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन हमने देखे हुए थे पिछले वीडियो में। तो यहाँ पे देखिए do it, ये किस तरह का सेंटेंस है, ये है इंपरेटिव सेंटेंस। और इंपरेटिव सेंटेंस में हम किसका यूज करते हैं, लेट का यूज करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, लेट लिखेंगे। उसके बाद फिर क्या लिखेंगे, ऑब्जेक्ट लिखेंगे। देखिए यहाँ पे जो इंपरेटिव सेंटेंस होते हैं, इंपरेटिव सेंटेंस में वर्ब रहती है और ऑब्जेक्ट रहते हैं, ठीक है, दोनों चीजें रहते हैं। तो सबसे पहले हम लेट लिखते हैं, उसके बाद हम लिखते हैं ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है, इट है, तो let it. उसके बाद हम क्या लिखते हैं, बी लिखते हैं। उसके बाद फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखते हैं। तो डू का third form do, did, done, तो यहाँ पे हो जाएगा डन। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं let it be done. Do it, इसे करो, इसे किया जाए, यही सेंस हो जाता है, let it be done. तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। Now let's see the next question and our next question is you are foolish, you are making a joke. यहाँ पे क्या करना है, combine the sentence using either or, either or का यूज करना है, या तो या के सेंस में, ठीक है। तो या तो या के सेंस में क्या हो जाएगा, you are foolish, तुम मूर्ख हो, you are making a joke, तुम जोक कर रहे हो। या तो तुम फुलिश हो, या तो तुम मूर्ख हो, या फिर तुम जोक कर रहे हो। इस तरह का सेंटेंस बनाना है। तो कैसे हो जाएगा, तो ये हो जाएगा you are, you are, उसके बाद हम क्या लिखेंगे, इधर लिखेंगे इसको, you are either, either foolish, you are either foolish. उसके बाद हम क्या लिखेंगे, ये वाला हमारा सेंटेंस खत्म, उसके बाद और लिखेंगे, you are either foolish और you are making a joke, यहाँ पे हो जाएगा मेकिंग अ जोक। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। देखिए चूंकि जो सेंटेंस है ये दोनों अलग अलग टाइप के सेंटेंस है, इसलिए हमें पूरा पूरा लिखना पड़ा। You are जो वर्ड है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए you are double double आया है। क्यों आया है, क्योंकि दोनों जो सेंटेंस है वो अलग अलग टाइप के सेंटेंस है। देखिए यहाँ पे you are foolish, ये जो फुलिश है ये क्या है, एडजेक्टिव है। और यहाँ पे देखिए you are making, making क्या है, ये एक वर्ब है, है ना, ये एडजेक्टिव है, ये वर्ब है। तो अलग अलग टाइप के सेंटेंस है, इसलिए हमें इसको दोबारा लिखना पड़ा। अदरवाइज यदि ये भी एडजेक्टिव होता, ये भी एडजेक्टिव होता, ये भी वर्ब, ये भी वर्ब होते, तब के सेंस में हम you are को सिर्फ एक ही बार लिखते। फॉर एग्जाम्पल के लिए यदि यहाँ पे होता you are foolish and you are You are wise होता तो हम क्या लिखते, you are इधर फुलिश और वाइस लिख देते, ठीक है। आप समझ गए होंगे। तो ये है हमारा answer. Now let's see the next question. You are very weak, you can not walk. Rewrite the sentence using to to. To to का यूज करके इसको लिखना है। तो you are very weak, very की जगह पे हम लिखते हैं टू, उसके बाद सेकेंड टू को लिखने के बाद नेक्स्ट जो सेंटेंस है उसके कहाँ से स्टार्ट करते हैं, सीधा सीधा वर्ब से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, you are very की जगह पे टू लिखेंगे, you are too weak, you are too weak, उसके बाद हम लिखेंगे ये वाला टू टू, उसके बाद सीधा डायरेक्ट you can not को लिखने की जरूरत नहीं है, सीधा वर्ब पे चले जाते हैं। तो वॉक, वॉक सीधा डायरेक्ट लिखेंगे walk. You are too weak to walk, it means जो सेंस है वो एक जैसा है कि तुम इतने कमजोर हो कि तुम वॉक नहीं कर सकते, चल नहीं सकते, ठीक है। Now let's see the next question and our next question is Ravi is a doctor, Ravi is my friend. Change the sentence using a relative clause. Relative clause का यूज करके, रिलेटिव क्लॉज या फिर एडजेक्टिव क्लॉज का यूज करके सेंटेंसेस को क्या करना है, ऐड करना है, ठीक है। Change the sentences using a relative clause. Ravi is a doctor, Ravi is my friend. Ravi एक डॉक्टर है, रवि मेरा फ्रेंड है। तो इसको हम कैसे ऐड कर सकते हैं, तो देखिए यहाँ पे हम लिखेंगे Ravi is a doctor. Ravi क्या है, रवि एक डॉक्टर है। अब यहाँ पे हम किसका यूज कर सकते हैं, रवि is my friend. तो Ravi is a doctor who is my friend. Ravi एक डॉक्टर है जो कि मेरा दोस्त है। तो यहाँ पे हम किसका यूज करेंगे, यहाँ पे हु का यूज करेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा who and is, who is my friend. तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। ओके, यहाँ पे who use करेंगे। यदि हम विच का यूज करते तो विच का यूज कौन से कंडीशन में करते, यदि ये निर्जीव होता तब के सेंस में करते। दैट का यूज कर सकते हैं, अलग अलग चीजें हैं जैसे वेयर है, स्थान के लिए यूज करते हैं। Okay, now let's see the next question. We do our homework daily. Change into interrogative. Interrogative में चेंज करना है यानी प्रश्नवाचक बनाना है। तो प्रश्नवाचक हम कैसे बना सकते हैं, we do our homework daily, यानी हम अपना होमवर्क डेली करते हैं। तो प्रश्नवाचक बनाएंगे तो क्या क्या कहेंगे, क्या हम अपना होमवर्क डेली करते हैं, इस सेंस में। तो ये कौन से टेंस का सेंटेंस है, देखिए ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम डू या फिर डज का यूज करते हैं। तो यहाँ पे ये वी है इसलिए हम किसका यूज करेंगे, हेल्पिंग वर्ब do का यूज करेंगे। इस डू को मत देखिए, ये जो डू है ये है मेन वर्ब है, ठीक है। Do means करना के सेंस में। हम हेल्पिंग वर्ब की बात कर रहे हैं तो हेल्पिंग वर्ब हमारी हो जाएगी डू, उसके बाद डू, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद मेन वर्ब, ये वाली डू, ठीक है। Do we do our homework, homework, उसके बाद डेली, और ये क्वेश्चन वाला तो यहाँ पे हम लिख देंगे question mark. Do we do our homework daily, ये हो जाएगा हमारा answer. Now let's see the next question, and our next question is what? It is certain Kamla will come to school. Combine the sentences using noun clause. Noun clause के यूज करके sentences को combine करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए it is certain, हम लिखेंगे इसको as it is, it is certain, it is certain. उसके बाद ये निश्चित है, ये निश्चित है क्या, Kamla will come to school, कि कमला जो है वो स्कूल आएगी। तो यह निश्चित है कि कमला स्कूल आएगी। तो ये नाउन क्लास का यूज करना है, तो यहाँ पे हम किसका यूज करेंगे, यहाँ पे हम दैट का यूज कर सकते हैं। यह निश्चित है कि, यानी that Kamla will come to school, तो ये हो जाएगा हमारा answer, will come to school, ठीक है। तो इस तरह से हम यहाँ पे दैट का यूज करके, नाउन क्लॉज का यूज करके हमने सेंटेंस को कंबाइन कर लिया है। It is certain that Kamla will come to school. Now let's see the next question. Seema is hard working, Seema is honest. Combine the sentence using not only but also. Not only but also का यूज करके सेंटेंसेस को कंबाइन करना है। तो देखिए Seema is hard working, Seema जो है वो क्या है, परिश्रमी है, हार्ड वर्किंग है। सीमा ऑनेस्ट है, यानी दोनों गुण उनमें है। तो हम क्या कहेंगे कि सीमा हार्ड वर्किंग भी है और क्या है, ऑनेस्ट भी है। यानी इसको कहने का जो तरीका होगा कुछ इस तरह से होगा, not only but also का यूज करके, कि कमला न सिर्फ हार्ड वर्किंग है बल्कि ऑनेस्ट भी है, ठीक है। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिए सीमा इज, ये एक जैसा है, सेम टू सेम है, उसको हम एक ही बार लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा सीमा इज, ठीक है। उसके बाद not only लिखेंगे, not only, not only, अब इसको लिखेंगे hard working, not only hard working, उसके बाद हम लिखेंगे but also, but also, but also, फिर इसको लिखेंगे इस एडजेक्टिव को, बट आल्सो ऑनेस्ट। तो ये हो जाएगा हमारा answer, Seema is not only hard working but also honest. तो इस तरह से यदि आपने do as directed के जितने भी क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को यदि आपने बनाया होगा तो वो आपका सही होगा। अब आपने अपने जितने भी क्वेश्चंस है, जितना जैसा आपने बनाया है, एक बार आप चेक करके जरूर देखिएगा। और आने वाले आपके ढेर सारे आपके जितने भी विषय है, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, उन सब्जेक्ट्स के एग्जाम आपके होने वाले हैं, तो उसके लिए आप भी प्रिपेयर हो जाइए। एंड बेस्ट विश है हमारा और हमारे Abhipsa टीम का, और हमारी Abhipsa टीम आपके लिए लगातार ढेर सारे वीडियोस देते जा रहे हैं। आपके जितने भी सब्जेक्ट्स बचे हुए हैं, चाहे मैथमेटिक्स हो, chemistry हो, physics हो, social science हो, जो भी सब्जेक्ट्स हो, उन सब्जेक्ट्स से रिलेटेड जितने भी वीडियोस हैं वो आपके लिए दिए जा रहे हैं। चाहे आप 12th के हो चाहे आप 10th के हो, आप लगातार लगे रहिए, रिवाइज करते रहिए और अपना कॉन्फिडेंस लेवल कभी कम मत करिए। कॉन्फिडेंस लेवल आप हमेशा बना करके रखिए, अपने आप पर आप विश्वास रखिए, क्योंकि जब तक आप अपने आप पे विश्वास नहीं करेंगे, कोई दूसरा, कोई पड़ोसी वाला की कोई पड़ोसी आपके कद्र नहीं करने वाला, पड़ोसी आप पे कैसे विश्वास करेगा जब आप अपने आप पे विश्वास नहीं करेंगे। इसलिए सबसे पहले आप अपने आप पे विश्वास करिए, अपने कर्मों पे विश्वास करिए और अपना कर्म आप करते रहिए और कर्म से ही आपको सफलता मिलने वाली है। तो मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद एंड बेस्ट ऑफ लक।